नमस्कार। उत्तर प्रदेश की जिन तेरह सीटों पर आज मतदान हो रहा है, उनमें से एक सीट है मिश्रिख सुरक्षित। और मिश्रिख सुरक्षित सीट जो है वो एक दूसरी तरह से इसको देखें तो ये महर्षि दधीच की धरती है। महर्षि दधीच यानी वो जिन्होंने अपनी हड्डियाँ दे दी थी और वो सिर्फ इसलिए कि राक्षसों का, असुरों का संहार किया जा सके। अब राजनीतिक रूप से तो एक होता है कि दोनों ही, या कहें कि तीनों चारों ही एक दूसरे के ऊपर इस तरह के आरोप लगाते रहते हैं, तो कलयुग में वो संदर्भ नहीं है सुर असुर वाले, वो दूसरे संदर्भ बदल गए हैं। लेकिन राजनीतिक तौर पर मिश्रिख की जनता कैसे तय करेगी, और यहाँ तो देह दान करने की जरूरत नहीं है, हड्डियों के दान करने की जरूरत नहीं, मतदान अगर ठीक से हो गया तो परिणाम ठीक निकल आते हैं। और मिश्रिख सुरक्षित लोकसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी से अशोक कुमार रावत लड़ रहे हैं और उनके सामने जो है गठबंधन की ओर से बसपा की डॉक्टर नीलू सत्यार्थी हैं। और ये तो आमने सामने के दो जो लगभग ज़्यादातर सीटों पर उत्तर प्रदेश में यही है कि गठबंधन और भारतीय जनता पार्टी, और उसमें एक तीसरा कोना कई जगहों पे ठीक है, वो है कांग्रेस का। तो यहाँ कांग्रेस ने वो तीसरा कोना मजबूत करने की कोशिश की है मंजरी राही को उतारकर। मंजरी राही कौन है? मंजरी राही हैं रामलाल राही, जो पूर्व केंद्रीय मंत्री थे, तो यहाँ से चार बार सांसद रहे हैं, तो उनकी बहू हैं ये। और इसके अलावा समाजवादी पार्टी से निकले, चूँकि सपा में खड़ा करने में सब कुछ में शिवपाल यादव का बड़ा योगदान रहा, लेकिन अब तो वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी जैसा उन्होंने बना लिया है, तो उससे उन्होंने सपा सरकार में ही पहले मंत्री रही अरुण कुमारी कोरी को मैदान में उतारा है। तो ये एक कहें कि रोचक यहाँ स्थिति बनी है। और सुरक्षित सीट है तो सुरक्षित सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को दूसरी वजहों से, चूंकि एक सवर्ण और जो दूसरे मतदाता होते हैं उसका मत उन्हें मिल जाता है, तो उस वजह से एक रहता है कि उसको थोड़ा सा एज मिल जाता है, बढ़त मिली होती है। अब यहाँ अशोक कुमार रावत जो लड़ रहे हैं तो उनको बढ़त मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये देखने वाली बात होगी। और मिश्रिख लोकसभा की इसकी बात करें तो सीतापुर, हरदोई और कानपुर, इन तीन जिलों की विधानसभाएं हैं जिनसे मिलकर ये लोकसभा बनी हुई है। और यहाँ एक और बात करें कि कब यहाँ पहली बार, मतलब राजनीतिक समीकरण के लिहाज से बदलाव कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बासठ का यहाँ जब लोकसभा चुनाव हुआ पहला ही, तो उस लोकसभा चुनाव में भारतीय जनसंघ के गोकर्ण प्रसाद ने ये सीट जीत ली थी। मतलब आप इसको ऐसे समझिए कि ठीक है, इस सीट को आज आप भले ही हरदोई, मिश्रिख और यहाँ उन बातों को करें, नरेश अग्रवाल का प्रभाव और अभी कहें कि थोड़ा बहुत ब्रजेश पाठक, लेकिन जो असल जो कहें पहला चुनाव हुआ था तो यहाँ जीत गई थी जनसंघ, भारतीय जनसंघ, जो भारतीय जनता पार्टी का पूर्व संगठन है, एक तरह से कहें कि वही है जो जनता पार्टी और उसके बाद फिर भारतीय जनता पार्टी बन गया, तो उन्होंने जीत ली थी। और हरदोई की तीन विधानसभा सीटें हैं सबसे ज़्यादा, तो एक नरेश अग्रवाल का जो प्रभाव है जिसकी बात मैं कर रहा हूँ, तो वो भी एक प्रभाव है। और उसके अलावा ब्रजेश पाठक जो कानून मंत्री हैं उत्तर प्रदेश सरकार में, तो वो मलावा विधानसभा है, वहीं से आते हैं ब्रजेश पाठक। और अगर ये बात करें कि पहले का क्या समीकरण रहा है, तो यहाँ से पहले सांसद चुनी गई थी मोदी लहर में अंजू बाला, लेकिन अंजू बाला भी कुछ उन दुर्भाग्यशाली लोगों में से रही हैं, दुर्भाग्यशाली नहीं या क्या रही वो तो खैर किस्मत आगे बताएगी, लेकिन दुर्भाग्यशाली इस लिहाज से कि टिकट उनका भाजपा ने काट दिया और वो उनकी जगह अशोक कुमार रावत को दे दिया है यहाँ टिकट। तो ये है कुल मिला के मिश्रिख सुरक्षित लोकसभा सीट का एक तरह से कहें इतिहास और अभी का समीकरण, जिस तरह की स्थितियां हैं। और 18 लाख से ज़्यादा मतदाता हैं और 2014 की बात करें तो करीब 10 लाख इतने मतदाताओं ने अपने अधिकार का प्रयोग किया था और यहाँ भाजपा की हार जीत का अंतर था सतासी हजार। तो अब बदले समीकरण में चूंकि प्रत्याशी सब बदल गए हैं तो उसमें देखिए किस तरह से कौन सा प्रत्याशी होता है। और जो कहने को तीसरा और चौथा कोना है कांग्रेस और शिवपाल की पार्टी वाला, वो कितना असर करेगा, वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।